अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ donuts की रेसिपी share कर रही हूँ। इनका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है और बहुत ही क्विकली ये तैयार भी होते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बोल में शामिल करें half cup milk, one teaspoon डालेंगे चीनी, टू टीस्पून है यहाँ पे yeast. इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दस मिनट के लिए इसे कवर करके रख दीजिए ताकि जो yeast है वो बहुत ही अच्छी तरह से एक्टिव हो जाए और इसमें एक फ्रॉदी लेयर आ जाए। तो यहाँ पे देखिए yeast बहुत अच्छे से एक्टिव हो चुकी है। इसे दोबारा से एक बार मिक्स कर लें। अब इसमें हम शामिल करेंगे वन pinch salt और साथ ही है वन टीस्पून वनीला एसेंस। अच्छे से मिक्स कर लें। अब हमने इसमें शामिल करना एक अंडा, ये रूम टेम्परेचर में है। फिर से मिक्स करें। आप यहाँ पे अंडे को स्किप भी कर सकते हैं, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें। तो देखिए मिक्स हो चुकी है अच्छी तरह से। इसमें अब हम शामिल कर देंगे ऑयल, ये तीन बड़े चम्मच है। अगेन इनको मिक्स करें। अब हम यहाँ पे डालेंगे ड्राई INGREDIENTS. तो इस तरह का एक छन्ना रख लिया आप और इसके बाद इसमें दो कप फ्लावर डालेंगे, लेकिन हमने साथ में नहीं डालना, पहले एक कप मैदा डालेंगे। अच्छे से इनको छान लें। छान के डालने से जो हमारी donuts होती है वो बहुत ही मज़े की बनती है, बिल्कुल fluffy और लाइट वेट होती है। तो अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लीजिए। अब हम बाकी बचे हुए मैदा डाल देंगे और इनको भी हम छान लेते हैं। अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लीजिए। तो थोड़ी सी स्टिकी है तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो से तीन बड़े चम्मच मैदा और दोबारा से आपने इनको मिक्स करना है, या फिर आप इन्हें काउंटर पे निकाल के अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लीजिए। तो मिक्स कर लिया है, इस तरह से एक डो फॉर्म हो चुकी है। और सेम बोल में अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया है और इसके बाद डो को रख देंगे हम राइज़ होने के लिए। तो एक घंटे में ये बहुत ही अच्छे से राइज़ हो जाती है। डो यहाँ पे एक घंटे में अच्छे से राइज़ हो गई थी, मे बी आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम लगे। तो इस तरह से कवर करके काउंटर पे आप छोड़ दें इसे। डो यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से राइज़ हो चुकी है और अब हम क्लिंग रैप हटा देंगे यहाँ से। डो में जितनी भी एयर बबल्स होंगे उनको पंच करके हम रिमूव कर देंगे। तो सारे एयर बबल्स यहाँ से रिमूव कर दें।
डो बहुत ही soft है और हमें इनको नीट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इनके हम बनाते हैं donuts. तो यहाँ पे काउंटर में थोड़ा सा मैदा डाल दें और इसके बाद जो डो है उसे रख देंगे हम। और इसे हाथ से या फिर आप बेलन से आप इनको बड़ा कर लें। और अब यहाँ पे मैं इसे कुकी कटर से कट कर रही हूँ। तो इस तरह से मैं मिनी साइज़ के donuts बना रही हूँ। तो इस तरह से मैंने छोटे साइज़ के कुकी कटर यूज़ किए थे। आप चाहे तो यहाँ पे बड़े साइज़ के भी donuts बना सकते हैं। और 10 मिनट के लिए इस तरह से हम काउंटर पर रख देंगे क्लॉथ से कवर करके ताकि अच्छे से प्रूफ हो जाए। अब हमने donuts फ्राई करनी है तो यहाँ पे ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए। जब आप इसमें एक Doughnut डालें और इसमें थोड़ी थोड़ी बबल्स आने लगे तो बाकी की भी आप डाल दें। और एक मिनट के लिए आपने बिल्कुल टच नहीं करनी है और फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल मीडियम रहेगी, मीडियम टू लो हीट। और मीडियम हीट में हम इन्हें फ्राई होने के लिए रख देंगे। ऑयल यहाँ पे अगर बहुत ज़्यादा गर्म होगी तो वह बाहर से बिल्कुल ब्राउन हो जाएंगे बहुत ही जल्दी और अंदर से वो बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे। तो इसलिए आपने मीडियम टू लो हीट में इनको फ्राई करना है। और इसके बाद इनके साइड्स हम चेंज कर दें ताकि दोनों साइड से बहुत ही अच्छी कलर आ जाए। बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो इनको अब हम निकाल लेते हैं और इस तरह से आप बाकी भी फ्राई कर लें। तो चलिए इनको निकाल के एक प्लेट में रखते हैं। दूसरी बैच में मैंने इस तरह से फ्राई कर लिए थे। फ्राई करने से पहले आप यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल को ठंडा होने दें और इसके बाद सारे donuts शामिल कर दें और सेम इसी तरह से आपने इनको फ्राई करना है। चलिए ये फ्राई हो चुकी है तो इनको हम निकाल लेते हैं। बहुत ही बेहतरीन donuts यहाँ पे बन चुके हैं और बहुत ही soft और fluffy है। या तो आप इसे इसी तरह से सर्व कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे मैंने थोड़ा सा powdered sugar लिया है यानी पिसी हुई चीनी, तो इनमें इस तरह से हम कोट कर देंगे दोनों साइड से, तो ये और भी ज़्यादा मज़े की लगती है। इन सारे donuts में मैंने शुगर कोट कर दिया था और अब यहाँ पे मैंने थोड़े से चॉकलेट लिए जिनको मैंने पाइपिंग बैग में फिल कर लिया और इस तरह से मैं इनके अंदर फिल कर दूँगी। इससे और भी ज़्यादा ये डिलीशियस लगती है। तो सिंपली मैंने एक स्क्यूअर लिया था, इससे थोड़ा सा होल किया और बाकी जो चॉकलेट्स थे वो फिल कर दिए। तो इस तरह से भी आप सर्व कर सकते हैं या फिर आप as it is sugar coat करके भी सर्व कर सकते हैं। दोनों तरीका बहुत ही अच्छा है। इस तरह के donuts आप बच्चों को पार्टीज़ में सर्व करें या फिर आप इसे लंच बॉक्सेस में दें तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा ये पसंद आएंगी। इस मज़ेदार donuts को आपने ज़रूर से ट्राई करनी है।
कुछ donuts में मैंने चॉकलेट फिल किया था और कुछ में मैंने chocolate sauce लगा दिए थे, बिल्कुल इस तरह से। आप जिस तरह से चाहें इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो हमारी बहुत ही मज़ेदार donuts यहाँ पे बिल्कुल तैयार है। और इस तरह की चीज़ें छोटे बच्चों को ये काफ़ी पसंद आती है और इवन की एल्डर्स को भी। ट्राई ज़रूर करिए और मुझसे अपनी फ़ीडबैक भी share कीजिएगा। I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। मिलती एक न्यू रेसिपी में। अंटिल then अल्लाह हाफिज़ and thank you for watching.